हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है Test IQ में। फ्रेंड्स, इस वीडियो में डिस्कस करेंगे प्रोडक्शन का topic metal cutting. Metal cutting के जितने भी SSC JE के प्रीवियस एग्जाम में क्वेश्चन पूछे गए हैं वो हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। एक एक क्वेश्चन को बहुत ही डिटेल में समझेंगे, इसलिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना है। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन दिया गया है, crater wear takes place in a single point cutting tool at the face, flank, tip या फिर साइड रेक। तो यहाँ पे मैं आपको बता दूँ, सिंगल पॉइंट Cutting Tool जो होता है वहाँ पे दो टाइप का फेलियर होता है। एक होता है क्रेटर वियर, दूसरा होता है फ्लैंक वियर। जो फ्लैंक वियर होता है वो फ्लैंक फेस पे होता है और जो आपका क्रेटर वियर होता है वो आपका फेस पे होता है। तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। यदि मैं आपको डायग्राम में दिखाऊं तो ये आपको सिंगल पॉइंट Cutting का डायग्राम दिख रहा है। ये जो सरफेस है इसको हम बोलते हैं फेस, और यहाँ पे जो फेलियर होता है वो क्रेटर वियर होता है। और ये जो दूसरा सरफेस है, साइड के अंदर जो सरफेस होता है उसको हम फ्लैंक बोलते हैं। तो ये जो फ्लैंक होता है वहाँ पे जो वियर होता है, वियर एंड टीयर, इसको हम बोलते हैं फ्लैंक वियर। अगला क्वेश्चन देखते हैं, high speed steel should have wear resistance, hardness, toughness. तो जो हाई स्पीड स्टील होता है वह उससे हम मशीनिंग करते हैं, इसको हम एच एस एस बोलते हैं। इसका जो डेजिग्नेशन होता है 1841, ये एग्जाम में कई बार पूछा जाता है। 1841 का मतलब क्या होता है? 18% टंगस्टन, 4% क्रोमियम और 1% वेनेडियम होता है। जो टंगस्टन होता है इसकी प्रॉपर्टी होती है हाई हार्डनेस। तो हाई स्पीड स्टील की प्रॉपर्टी होती है हार्डनेस, क्रोमियम कोरोजन रेजिस्टिव होता है और वेनेडियम की प्रॉपर्टी होती है टफनेस इंप्रूवमेंट। तो इसकी प्रॉपर्टी होती है वियर रेजिस्टेंस, टफनेस और हार्डनेस। तो ऑप्शन के हिसाब से हमारा ऑप्शन डी करेक्ट होता है, हो जाएगा, बोथ ए एंड बी। यदि यहाँ पे सी भी होता तो भी यहाँ पे करेक्ट हो जाता। The cutting speed is equal to, तो यहाँ पे आपको cutting स्पीड के बारे में बताना है। तो cutting स्पीड को वी से रिप्रेजेंट करते हैं। वी बराबर क्या होता है? ओमेगा आर, ये सभी को आपको पता होगा। तो ओमेगा is equal क्या होता है? Two pi N by sixty होता है। और 60 यदि हम इसको सेकंड के रूप में लेते हैं, यानी मीटर, जैसे मान लो स्पीड को ये क्या होता है आरपीएम, रोटेशन पर मिनट, तो हम यहाँ पे मिनट में ही रखेंगे तो टू पाई एन हो जाएगा। और आर को मैं क्या लिख सकता हूँ, डी बाई टू, तो टू से टू कैंसिल हो जाएगा तो पाई डी एन। लेकिन यहाँ पे जो डायमीटर होता है उसको हम एम एम में रखते हैं, इसलिए यहाँ पे हम 1000 से डिवाइड कर देते हैं, तो पाई डी एन बाई 1000। तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे देखिए दिया गया है diameter of job is M M and N is the spindle speed और job speed in R P M, rotation per minute. तो ये जो आपकी स्पीड आएगी ये किस में आएगी, मीटर पर मिनट में, ये भी आपको पता होना चाहिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं, 1841 high speed steel contain 18% carbon. तो यहाँ पे आपको बताना है कि कार्बन का परसेंटेज कितना होता है। तो पहला ऑप्शन दिया गया है 18%, तो आप सभी को पता है 18% कार्बन ना किसी टूल पे होता है ना कहीं पे भी होता है।
और सेकंड दिया गया है फोर परसेंटेज कार्बन, इसका नाम है हाई स्पीड स्टील। तो यहाँ पे स्टील की बात हो रही है तो स्टील में मैक्सिमम जो कार्बन का परसेंटेज होता है वो वन पॉइंट फाइव परसेंटेज होता है, तो बी भी गलत हो जाएगा। तो यहाँ पे सी और डी में से कोई एक ऑप्शन करेक्ट हो सकता है। तो जो हाई स्पीड स्टील होता है ये हाई कार्बन स्टील के अंदर आता है, और हाई कार्बन स्टील की यदि मैं रेंज की बात करूँ कार्बन की तो zero point six to one point five percentage of carbon होता है। तो इसमें एग्जैक्ट कितना होता है तो पॉइंट सेवन परसेंटेज कार्बन होता है। तो यहाँ पे ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, the operation of finishing a drilled hole is to its right size is known as. जब हम कोई भी ड्रिलिंग से ड्रिल होल करते हैं तो उसके जो फिनिशिंग करने के लिए हम एक प्रोसेस करते हैं जिसको हम बोलते हैं रिमिंग। रिमिंग के अंदर जो टूल यूज़ होता है उसको हम रिमर बोलते हैं। उसमें स्ट्रेट रिमर और स्पायर रिमर, रिमर अलग अलग टाइप के रिमर यूज़ होते हैं। तो यहाँ पे आपको ऑपरेशन दिख रहा होगा रिमिंग। ये जो टूल होता है इसे हम रिमर टूल कहते हैं। सेकंड दिया गया है काउंटर बोरिंग। बोरिंग क्या होता है? बोरिंग जो होता है आपका, यदि हम इसकी कोई भी ड्रिल होल है उसकी साइज़ हम इंक्रीज करते हैं तो उसको हम बोलते हैं बोरिंग, और यदि आधे होल की साइज़ इंक्रीज करते हैं तो उसको हम बोलते हैं काउंटर बोरिंग, और यदि हम इस होल की साइज़ टेपर्ड फॉर्म में करते हैं तो उसको हम बोलते हैं काउंटर सिंकिंग। अगला क्वेश्चन देखते हैं, which one of the following primary purpose do the flute on the twist drill serve. तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए जो ट्विस्ट ड्रिल यूज़ होता है वो ड्रिलिंग में यूज़ होता है, और उसके अंदर जो फ्लूट होती है वो क्या होती है। पहले हम, हम डायग्राम देख लेते हैं ताकि आपको समझ में आ जाए। ये ट्विस्ट ड्रिल का डायग्राम दिख रहा होगा, ये सेंक होता है, बॉडी पोर्शन होता है, और ये जो स्पाइरल फॉर्म में दिख रही है ये होती है आपकी फ्लूट होती है। तो फ्लूट का काम क्या होता है, तो आपने ड्रिलिंग देखा ही होगा, नॉर्मली हम करते हैं, वो जो टूल होता है उसके अंदर जो स्पाइरल फॉर्म में स्पेस दिया हुआ होता है इसका काम होता है जो चिप्स जनरेट होती हैं उसको रिमूव करना, उसको बाहर निकालना। तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, they curl the chips for the easy removal of chips. अगला क्वेश्चन देखते हैं, which of the following tool material has highest cutting speed. तो यदि मैं स्पीड की बात करूँ तो जनरली एग्जाम में जो एक होता है आपका हाई स्पीड स्टील, अभी हमने जो डिस्कस किया था इसकी पूछी जाती हैं, ये कितनी होती हैं, थर्टी मीटर पर मिनट। एक होता है कार्बाइड, जिसे हम सीमेंटेड कार्बाइड भी लिखते हैं। तो कार्बाइड की कितनी होती हैं, कार्बाइड की होती है आपकी 150 मीटर पर मिनट की। और तीसरा होता है सिरेमिक। इन तीनों की एग्जाम में कई बार पूछ लेते हैं, इसकी होती है 600 मीटर पर मिनट। तो यहाँ पे ऑप्शन के हिसाब से कार्बाइड मैक्सिमम हो जाएगा। तो मैक्सिमम स्पीड किसकी होती है, कार्बाइड की 150 मीटर पर मिनट। और यदि यहाँ पे ऑप्शन सिरेमिक होता तो यहाँ पे आंसर सिरेमिक हो जाता।
Which of the following machine does not require quick return mechanism. तो क्विक रिटर्न मैकेनिज्म सबसे पहले हम समझते हैं क्या होता है। जब हम मशीनिंग करते हैं तो हमारा टूल एक फॉरवर्ड स्ट्रोक होता है, दूसरा रिटर्न स्ट्रोक होता है। फॉरवर्ड, फॉरवर्ड स्ट्रोक और रिटर्न स्ट्रोक। फॉरवर्ड स्ट्रोक के अंदर क्या होता है, मशीनिंग होती है, यानी कि जो हमारा metal है वो रिमूव होता है, और रिटर्न स्ट्रोक जो होता है वो आइडियल होता है, यानी इसके अंदर मशीन जो metal है वो रिमूव नहीं होती है। तो जो मशीनिंग होती है तो वहाँ पे जो टाइम कंज्यूम होता है, यानी कि जो टूल का जो मोशन होता है या टूल की स्पीड होती है वो काफ़ी कम होती है, तो इसलिए टाइम ज़्यादा लगेगा। और रिटर्न स्ट्रोक जो होता है वो एकदम फास्ट हो जाता है, क्योंकि वहाँ पे metal का रिमूव नहीं होता, तो टाइम यहाँ पे कम लगता है, यहाँ पे टाइम ज़्यादा लगता है, ठीक है। तो यानी कि फॉरवर्ड स्ट्रोक टाइम ज़्यादा लग रहा है, रिटर्न स्ट्रोक में टाइम कम लग रहा है, इसलिए हम इसे बोलते हैं क्विक रिटर्न मैकेनिज्म। तो स्लॉटर, प्लानर और सेपर, इन तीनों के अंदर जो मैकेनिज्म होती है वो क्विक रिटर्न मैकेनिज्म होती है, लेकिन ब्रूचिंग के अंदर क्विक रिटर्न मैकेनिज्म नहीं होती। तो यहाँ पे ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। ब्रूचिंग के अंदर क्या होता है, एक ब्रूच टूल होता है जिसमें अलग-अलग टाइप के टूथ होते हैं। तो वो जो टीथ होते हैं उनका काम क्या होता है, उनका काम होता है जैसे roughing teeth, semi finishing teeth और फिनिशिंग टीथ। ये जैसे मान लो कोई सर्कुलर होल है, उसको नॉन सर्कुलर बनाना है या फिर उसकी साइज इंक्रीज करनी है, तो वहाँ पे हम ब्रूचिंग करते हैं और इसकी स्पीड काफ़ी कम होती है। The best allrounder coolant for carbide tool is, तो कार्बाइड टूल के लिए कौन सा कूलेंट यूज़ किया जाता है, soluble oil in a plant, kerosene या फिर टर्पेंटाइन ऑयल या फिर कंप्रेस्ड एयर। तो जो कूलेंट होता है उनकी अलग-अलग प्रॉपर्टी होती है, इसलिए अलग-अलग मटेरियल के लिए हम अलग-अलग कूलेंट यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे कार्बाइड टूल के लिए पूछा गया है, तो यहाँ पे ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, सोल्यूबल ऑयल इन प्लांट। और यदि मैं बात करूँ केरोसिन की, केरोसिन जो होता है वो एल्यूमिनियम, ब्रास और ब्रॉन्ज के लिए यूज़ होता है, और टर्पेंटाइन ऑयल जो यूज़ होता है वो कॉपर और ब्रास के लिए यूज़ होता है। और कंप्रेस्ड एयर का कभी-कभी एग्जाम में पूछा जाता है, कंप्रेस्ड एयर जो होता है वो कास्ट आयरन के लिए यूज़ होता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, in the electro discharge machining यानी कि EDM process the work piece and electrode are submerged in. तो वर्क पीस और इलेक्ट्रोड जो होता है वो डाई इलेक्ट्रिक फ्लूइड के अंदर उसमें सबमर्ज कर दिया जाता है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, the function of cutting oil when threading a pipe is to. तो जब हम थ्रेडिंग करते हैं तो cutting ऑयल का क्या काम होता है, प्रोवाइड कूलिंग एक्शन। तो आपको पता है थ्रेडिंग करते हैं तो वहाँ पे टेम्परेचर इंक्रीज होता है, तो टेम्परेचर को रिड्यूस करने के लिए हम cutting ऑयल यूज़ करते हैं ताकि वो कूलिंग कर सके। लुब्रिकेशन डाई, तो लुब्रिकेशन का भी काम होता है क्योंकि ऑयल जो होता है वो लुब्रिकेट करता है, यानी कि वहाँ पे फ्रिक्शन रिड्यूस करता है। हेल्प रिमूव चिप्स, यदि हम cutting ऑयल ज़्यादा यूज़ करते हैं तो जो छोटी छोटी चिप्स होती हैं, स्मॉल चिप्स होती हैं, उसको भी रिमूव करता है। तो यहाँ पे ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, ऑल ऑप्शन आर करेक्ट।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, for grinding operation in which heat generation must be kept minimum, the following bond the wheel must be used. तो अलग अलग टाइप के बॉन्ड यूज़ किए जाते हैं, जैसे rubber bond, silicate bond, vitrified bond और सेलेक्ट बॉन्ड, ये डिफरेंट टाइप के बॉन्ड हैं। तो यहाँ पे आपको पूछा गया है कि मिनिमम हीट जनरेशन के लिए कौन सा बॉन्ड यूज़ करते हैं। तो मिनिमम हीट जनरेशन के लिए यदि मैं बात करूँ तो यहाँ पे ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा, सिलिकेट बॉन्ड। और यदि बात करें कौन सा जो बॉन्ड होता है वो सबसे ज़्यादा हार्ड होता है, तो यहाँ पे आंसर सी हो जाता, vitrified bond. The grit size of the abrasive used in the grinding wheel is usually specified by the. तो ग्रिट साइज कह दूँ या फिर ग्रेन साइज बोल दूँ, एक ही बात है। ग्रेन साइज जो होता है वो अलग अलग साइज का होता है, जैसे coarse grain, medium grain, fine grain और वेरी फाइन ग्रेन। जितनी ग्रेन साइज के नंबर ज़्यादा होता है उस ग्रेन की साइज उतनी ही कम होती है। यानी कि मैं बात करूं ग्रेन साइज की, ग्रेन साइज, तो ग्रेन साइज जो होता है inversely proportional to the grain size number. जितने नंबर ज़्यादा होंगे उस ग्रेन की उतनी साइज होगी कम। जैसे कि मैं बात करूं फाइन ग्रेन की, तो फाइन ग्रेन का जो नंबर होता है वो 200 टू 600 तक होता है फाइन ग्रेन की। और यदि मैं कोर्स ग्रेन की बात करूं तो कोर्स ग्रेन यानी कि उसका साइज बहुत ज़्यादा होता है, तो ट्वेंटी टेन टू ट्वेंटी फाइव तो कोर्स ग्रेन हो जाएगा, कोर्स ग्रेन। तो ये अलग अलग टाइप की ग्रेन होती हैं। तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन जो है कौन सा करेक्ट हो जाएगा, मैस नंबर है, मैस नंबर कह सकते हैं या फिर ग्रेन साइज नंबर बोल सकते हैं। तो यहाँ पे ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। Which abrasive particle would you choose for grinding tungsten carbide tool inserts. तो टंगस्टन कार्बाइड टूल जो होता है वो बहुत ज़्यादा हार्ड यूज हो, हार्ड होता है, इसलिए हम उसका जो एब्रेसिव पार्टिकल यूज़ करेंगे यानी उसकी मशीनिंग के लिए यूज़ करेंगे उससे भी ज़्यादा हार्ड हो, तो टंगस्टन कार्बाइड टूल के लिए हम डायमंड यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। Single point thread cutting tool should ideally have, यानी कि आइडियल कंडीशन में सिंगल पॉइंट cutting टूल का जो रेक एंगल होता है वो कितना होता है, तो आइडियल कंडीशन में जीरो रेक एंगल होता है। और जनरली हम जीरो रेक एंगल इसलिए यूज़ करते हैं ताकि उसकी डिज़ाइन और मैन्युफैक्चरिंग करना सिंपल हो और स्ट्रेंथ उसकी इंक्रीज हो, यानी कि रेक एंगल जितना ज़्यादा इंक्रीज होता है उतना उसका लिप एंगल रिड्यूस होता है, और लिप एंगल रिड्यूस होता है तो उसकी स्ट्रेंथ कम होती है। और जीरो रेक एंगल हम थ्रेड करते हैं, थ्रेड cutting करते हैं वहाँ पे यूज़ करते हैं। और दो मटेरियल है जहाँ पे हम जीरो रेक एंगल यूज़ करते हैं, एक होता है आपका ब्रास और दूसरा होता है कास्ट आयरन। एग्जाम में यहाँ से बहुत बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि हम कौन से मटेरियल के लिए जीरो रेक एंगल यूज़ करते हैं, तो ब्रास और कास्ट आयरन, ये आपको नाम याद रखने हैं दोनों। अगला क्वेश्चन दिया गया है, the grinding wheel is considered better if the grinding ratio is. तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि ग्राइंडिंग रेशियो होता क्या है। ग्राइंडिंग रेशियो होता है आपका volume of metal removal, volume of material remove to the volume of wheel wear.
यानी कि व्हील कितना वियर हुआ उस टाइम में उसने कितना मटेरियल रिमूव किया। तो ग्राइंडिंग रेशियो क्या होना चाहिए, ज़्यादा होना चाहिए, क्योंकि व्हील का वियर मिनिमम होना चाहिए और वॉल्यूम यानी कि मटेरियल रिमूवल ज़्यादा होना चाहिए। तो ग्राइंडिंग रेशियो क्या होना चाहिए, मैक्सिमम होना चाहिए। तो यहाँ पे ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है ड्यूरिंग द मशीनिंग ऑपरेशन। तो मशीनिंग ऑपरेशन में आपको बताना है the chips experience stress, the chips experience strain. जब metal रिमूव होती है तो चिप्स जो होती है उसकी लेंथ इंक्रीज हो जाती है टेम्परेचर की वजह से, डिफॉर्मेशन की वजह से, इसलिए वहाँ पे स्ट्रेन प्रोड्यूस होता है। तो यहाँ पे ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। स्ट्रेन आपको पता है क्या होता है, change in length upon original length. तो यदि हमारी लेंथ जो है वो इंक्रीज हो रही है तो वहाँ पे क्या हो रहा है, स्ट्रेन प्रोड्यूस हो रहा है। The process of enlarging a hole is known as. तो अभी हमने डिस्कस किया था जो हमारा ड्रिलिंग का होल होता है उसको यदि हम डायमीटर इंक्रीज करना है तो उस प्रोसेस को क्या बोलते हैं। जैसे मान लो इसकी पहले साइज इतनी थी, फिर हमने उसकी साइज इतनी बड़ी कर दी, तो यानी कि एनलार्जिंग ए होल को क्या बोलेंगे, बोरिंग बोलेंगे। तो यहाँ पे ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। और काउंटर बोरिंग क्या होता है, यदि हम आधा डायमीटर को साइज इंक्रीज करते हैं तो उसको हम बोलते हैं काउंटर बोरिंग। और यदि हम आधे डायमीटर का जो टेपर करते हैं, टेपर फॉर्म में बना देते हैं, तो उसको हम बोलते हैं काउंटर सिंकिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है the tool life of tool is said to be over if. किस टूल को हम बोलेंगे कि इसकी लाइफ ओवर हो गई है? तो पहला ऑप्शन दिया गया है the tool has failed and poor surface finish obtain. तो पहला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। जब हमारा टूल की सरफेस फिनिश अच्छी नहीं देता है तो हम समझ लेते हैं कि टूल खराब हो गया। Sudden increase in power and cutting forces takes place and cutter appears in machining, chatter appear in machining. Chatter मतलब कि जब एरिया इंक्रीज हो जाता है, यानी कि टूल का जो टिप है वो ख़राब हो जाता है, तो वहाँ पे एरिया ज़्यादा हो जाता है। तो एरिया ज़्यादा होता है तो पावर कंजप्शन और cutting फोर्सेज इंक्रीज हो जाते हैं, और जो टूल है वो कंटिन्यूस मशीनिंग नहीं करता है, कभी सरफेस से दूर हो जाएगा फिर वापस मशीनिंग करेगा, तो उसे हम बोलते हैं चैटर। तो ये बी ऑप्शन भी करेक्ट हो जाएगा। ओवर हीटिंग, जब सरफेस एरिया इंक्रीज हो जाएगा, पावर कंजप्शन ज़्यादा हो जाएगा, तो वहाँ पे टेम्परेचर इंक्रीज हो जाएगा and fuming due to friction occur in addition to dimensional instability. तो यदि हमारा टूल ख़राब हो जाता है तो डायमेंशनल एक्यूरेट डायमेंशन अपन को नहीं मिलते हैं। तो यहाँ पे ऑप्शन सी भी करेक्ट हो जाएगा, इसका मतलब ऑल ऑप्शन आर करेक्ट. तो फ्रेंड्स ये थे metal cutting के क्वेश्चन। आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। यदि आपको वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो वीडियो को कंप्लीट देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।